हरर महादेव धर्षकों जै महाकाल आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं वो भी पूजी गुरुजी की कथा से सुनकर ही आपको बता रहे हैं इस उपाय को करने से भगवान बिश्मु बहुत जादा प्रसंदोते हैं और साथ में माता लक्ष्मी भी प्रसंदोती हैं कहते हैं इस उपाय को करने से भगवान बिश्मु के साथ माता लक्ष्मी भी आपके घर में विराजमान रहती हैं और आपके घर में धन संपदा की कमी नहीं रहती इस उपाय को किस तरह करना है आपको बताएंगे इस उपाय को आपको कार्तिक मास की दस्मी तिथी को करना है कार्तिक मास की दस्मी तिथी जो तीन नवंबर की है आपको इस उपाय में क्या करना है आपको तुलसी मैया की जो लकड़ी होती है उसे लेना है उस लकड़ी को आपको रुई में लपेट लेना है मतलब रुई से उसे कवर कर देना है उस लकडी को फिर उसे देसी गी में गाय की देसी गी में उसे डिवोना है और उसकी बाती तयार करनी है आपको तुलसी माता के एक लकडी लेनी है उसे रूई में कवर कर दिये और गी में डूव कर उसकी बाती तयार कीजिए और उससे ही आप दीपक जलाईए यूगि केवा लकडी के जो दीपक आप जलाएंगे दुलसी का वो ठीक से नहीं जल पाएगा इसलिए आपको रूई में जरूद कवर करना पड़ाएगा तो आप उसे रूई में कवर करके देशी की में डूव का बत्ती तयार कीजिए और गी का दीपक आप भगवान विश्णु के सामने जलाईए और जैसे पूजा आर्चना करते हैं उसी तरीके से पूजा अर्चना कीजिए आर्थी कीजिए और जो भी आपकी मनो कामना है भगवान के सामने उसके लिए बिंती कीजिए देखिएगा इस उपाय को करने से आपके जो भी काम है वो सारे सिद्ध होने लगेंगे सारे काम बनने लगेंगे इसलिए इस उपाय को आप जरूर कीजेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट बॉक्स में हरर महादेब जरूर लिखें हरर महादेब जै महाकाल